हेलो स्टूडेंट, आज का हमारा टॉपिक है कक्षा दस के अध्याय नंबर तेरह, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव से संबंधित विद्युत जनित्र। इससे पहले हम लोग विद्युत मोटर के बारे में पढ़ चुके हैं, तो आज हम लोग पढ़ेंगे विद्युत जनित्र के बारे में। और विद्युत जनित्र के दो टाइप्स होते हैं उनके बारे में, और प्रत्यावर्ती धारा जनित्र के बारे में आज हम लोग विशेष रूप से पढ़ने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं विद्युत जनित्र क्या होता है। तो विद्युत जनित्र वैद्युत वह युक्ति जो यांत्रिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में बदलती है उसे विद्युत जनित्र कहते हैं। नेक्स्ट, विद्युत जनित्र दो प्रकार के होते हैं, एक प्रत्यावर्ती धारा जनित्र और एक होता है दृष्ट धारा जनित्र। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं प्रत्यावर्ती धारा जनित्र के बारे में, और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे दृष्ट धारा जनित्र के बारे में। प्रत्यावर्ती धारा जनित्र वे जनित्र जिनसे हमें प्रत्यावर्ती धारा उत्पन्न होती है उन्हें प्रत्यावर्ती धारा जनित्र कहते हैं। प्रत्यावर्ती धारा प्रत्यावर्ती धारा वह धारा होती है जिसका मान और दिशा समय के साथ बदलती रहती है। यदि हम प्रत्यावर्ती धारा आई और समय के बीच ग्राफ खींचें तो प्रत्यावर्ती धारा का ग्राफ कुछ इस प्रकार प्राप्त होता है। तो ये प्रत्यावर्ती धारा का ग्राफ है जो टाइम के रिस्पेक्ट में चेंज होता है। इसके बाद आता है प्रत्यावर्ती धारा जनित्र का सिद्धांत। विद्युत जनित्र विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। यह क्वेश्चन एक नंबर में पूछता है कि विद्युत जनित्र किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो विद्युत जनित्र विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है, जिसके अनुसार यदि किसी कुंडली से संबंधित चुंबकीय फ्लक्स के मान में परिवर्तन किया जाए तो कुंडली में प्रेरित धारा आई उत्पन्न होती है। नेक्स्ट, विद्युत जनित्र की संरचना। विद्युत जनित्र की संरचना में विद्युत जनित्र के महत्वपूर्ण पार्ट होते हैं कुंडली, जिसे आर्मेचर या कुंडली कहते हैं, आर्मेचर भी कहते हैं इसको। दूसरा आता है क्षेत्र चुंबक, तीसरा सर्पी वलय और चौथा आता है ब्रश। डायग्राम में नॉर्थ पोल और साउथ पोल एक चुंबक के नॉर्थ और साउथ दो पोल को दिखाया गया है और ए बी सी डी यहाँ पर एक आयताकार कुंडली है। आर वन और are to दो वलय हैं जो आगे ब्रश बी वन और बी टू से जुड़े हुए हैं। तो ये अपना पूरा स्ट्रक्चर है विद्युत जनित्र का। नेक्स्ट, कुंडली। विद्युत जनित्र में कच्चे लोहे की एक कुंडली होती है जिसे जिस पर तांबे के तार लपेटे होते हैं। ए बी सी डी एक कुंडली है। नेक्स्ट पार्ट है हमारा क्षेत्र चुंबक। कुंडली को चुंबक के बीच रखा जाता है और कुंडली का एक एक तरफ कुंडली के एक तरफ एन सिरा तथा दूसरी तरफ एस सिरा रहता है।
सर्पी वलय, कुंडली ए बी सी डी आगे दो वलयों आर वन तथा are to से जुड़ी होती है। ब्रश, सर्पी वलयों को आगे ब्रशों बी वन और बी टू से जोड़ा जाता है, जो कार्बन के बने होते हैं। इसके बाद आता है कार्यविधि। कार्यविधि में सबसे पहले हम आधे चक्कर की बात करेंगे। सर्वप्रथम आधे चक्कर में कुंडली को इस प्रकार घुमाते हैं कि कुंडली की भुजा ए बी पर लगने वाला बल ऊपर की तरफ और भुजा सी डी पर लगने वाला बल नीचे की तरफ कार्य करे। तो हम जानते हैं कि फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम के अनुसार यदि चुंबकीय क्षेत्र भी इनके परपेंडिकुलर हो तो कुंडली में प्रेरित होने वाली धारा की दिशा ए बी भुजा में ए से बी की तरफ और सी डी भुजा में सी से डी की तरफ होगी। तो ये हम लोग लिखने वाले हैं कि प्रत्यावर्ती धारा जनित्र में यदि कुंडली को इस प्रकार घुमाया जाए कि ए बी पर एक बल ऊपर की तरफ तथा सी डी पर एक बल नीचे की तरफ कार्य करे तो फ्लेमिंग के नियमानुसार, कौन से नियम के अनुसार, दाएं हाथ के नियम के अनुसार, क्योंकि फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम का उपयोग हम धारा की दिशा ज्ञात करने के लिए करते हैं। परिपथ में प्रेरित धारा उत्पन्न होगी जिसकी दिशा ए बी में ए से बी की तरफ और सी डी में सी से डी की तरफ होगी। आधे चक्कर के बाद क्या होगा कि सी डी भुजा पर लगने वाला बल ऊपर की तरफ कार्य करेगा, जबकि ए बी भुजा पर लगने वाला बल नीचे की तरफ कार्य करेगा। इस स्थिति में भुजा सी डी में प्रवाहित होने वाली धारा की दिशा डी से सी की तरफ हो जाएगी और भुजा ए बी में प्रवाहित होने वाली धारा की दिशा बी से ए की तरफ हो जाएगी। तो प्रथम आधे चक्कर के बाद भुजाओं की स्थिति बदल जाती है, जिससे भुजा सी डी पर बल ऊपर की तरफ तथा भुजा ए बी पर बल नीचे की तरफ कार्य करने से ए बी में धारा बी से ए की तरफ और सी डी में धारा डी से सी की तरफ प्रवाहित होती है। इस प्रकार में जनित्र से प्रत्यावर्ती धारा एसी प्राप्त होती है। तो इस प्रकार इन चार स्टेप में पूरा होता है हमारा विद्युत जनित्र, प्रत्यावर्ती विद्युत जनित्र। सबसे पहला आता है हमारा फर्स्ट पार्ट आता है हमारा परिभाषा, सेकंड नंबर पे आता है हमारा सिद्धांत, थर्ड नंबर पे आता है हमारा संरचना और फोर्थ नंबर पर आता है हमारा कार्यविधि। तो इस प्रकार हम यदि चार मार्क्स में तीन मार्क्स में क्वेश्चन बड़ा पूछा जाता है तो उसको अटेम्प्ट करेंगे तो हमें पूरे मार्क्स मिलने वाले हैं। तो आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब करना हमारे यूट्यूब चैनल को, ताकि हम ऐसे यूज़फुल वीडियो को आप तक पहुंचा सकें। Thank you.